जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Him Rakshak यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पटवारी भर्ती परीक्षा 2023 की न्यू अपडेट के बारे में। देखिए, हो जाइए तैयार, आपकी पटवारी की भर्ती आने के चांसेस बन रहे हैं। चलो, किस बिहाफ से ये बात हो रही है आप खुद देख लो। ये न्यूज़पेपर की आज की कटिंग है। इससे पहले भी एक कटिंग आई थी जिसमें बोला गया था कि आपके पटवारी भर्ती में लगभग हज़ार पदों की भर्ती होनी है। यदि हज़ार नहीं हुई तो 700 प्लस तो पक्का है, ठीक है। 700 प्लस बहुत वैकेंसीज होती हैं। आपको चाहिए तो सिर्फ और सिर्फ अपने लिए एक है, आपको वैकेंसीज पर डिपेंड नहीं रहना है, ठीक है। चाहे बाद में 50 ही आए, ठीक है, चाहे बाद में 50 ही आए, बट आपको चाहिए तो एक ही है ना, समझ गए। ये न्यूज़पेपर की आज की कटिंग है। इसमें बोला गया है कि मोटा मोटा आपको बता दूं, इसमें बोला गया है कि अगले साल जो है वो 2024 तक लगभग 200 पद खाली होंगे। मेन से रिटायर होने वाले पटवारियों की संख्या जो है वो 200 है। ये भी उसी में जुड़ेंगी। जैसे 500 निकलने वाली थी तो 500 प्लस 200 700, समझ गए। तैयारी करना स्टार्ट कर दो। देन इसमें मोटा बोला है, मोटा मोटा बोला है कि विभाग चाहता है कि अगले पाँच सालों तक पदों को भर दिया जाए, क्योंकि इसका जो प्रोसेस है भर्ती का वो बहुत ही लंबा चलता है। नियुक्ति तक कम से कम इनकी साल भर ट्रेनिंग होती है जोगिंदर नगर में, सभी को पता है। तो करके इन्होंने बोला कि एडवांस में चलना चाहिए, बाद में कोई भी पटवारियों की किल्लत नहीं होनी चाहिए हमें, समझ गए। नेक्स्ट इसमें बताया गया है कि यदि जो आपका वित्त विभाग है, इसे पहले भी हमने बोला था कि भर्ती के पद भरने हैं, बट तब मंजूरी नहीं दी गई थी। अब ये दोबारा आग्रह कर रहे हैं कि पटवारी की भर्ती जो है वो मंजूरी दी जाए, फिर HPPSC को प्रस्ताव जो है वो भेजना है। सभी को पता है HPPSC क्लास थ्री के सारे एग्ज़ाम लेगा इस बार, पटवारी के भी चांस बन रहे हैं। यहाँ पर देख लो, HPPSC लोक सेवा आयोग, HPPSC को ये पूरा का पूरे भर्ती का मटेरियल भेजना है इन्होंने। आप जान सकते हो यहाँ पर पटवारी की भर्ती भी HPPSC ही लेगा। वहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी ध्यान में रखिएगा। पेपर वन में आएंगे तीस क्वेश्चन HPGK के, पूरा का पूरा सिलेबस भी आपके साथ डिस्कस किया गया है, समझ गए। नेक्स्ट, पूर्व में जो भर्ती हुई थी पटवारियों के सभी पद विभाग द्वारा भर दिए गए थे। अभी अच्छे बेहतरीन तरीके से इनके काम चल रहे हैं, मेन से ये फील्ड में काम कर रहे हैं। ये आगे इतना ही बताया गया है कि जो पटवारी का काम होता है वो आम आदमी से जुड़ा होता है और पटवारी के भर्ती होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि पटवारी का काम जो है वो पटवारी दो पटवार खानों का काम भी करता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। पटवारी एक ही पटवार खाने में रहना चाहिए, ये भी इसमें बताया गया है। तो तैयार हो जाइए, जो जो पटवारी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर थी ये। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी, अपडेट अच्छी लगी, तो आप इस Video को एक लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन ऑन कर सकते हैं, Video को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर कर सकते हैं ताकि उन तक भी अपडेट जो है वो पहुंच सके। इसके अलावा यूट्यूब के अलावा हम तीन सोशल मीडिया हैंडल्स पर हैं। यदि आप व्हाट्सएप पर हमें फॉलो करना चाहें तो आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर क्यूज़ दिए जाते हैं और पीडीएफ्स दी जाती हैं, ठीक है। यह है इंस्टाग्राम, यहाँ पर प्रॉपर इस प्रकार से पोस्ट बनाकर आपको जानकारी दी जाती है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट टेलीग्राम, यहाँ पर भी आपको इस प्रकार से देख सकते हो जो संसद बना, संसद भवन बना था नया, इस प्रकार के पोस्ट बनाकर आपको जानकारी दी जाती है। इन तीनों का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, यहाँ पर आएँ और हमारे साथ यहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं। इस Video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको आज की Video अच्छी लगी होगी। यदि आपको आज की Video अच्छी लगी तो आप इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करें। एक ही एक ही बात हम आपसे चाहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट Video के साथ, तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।